नमस्कार, दोस्तों मन की चाहत चैनल की एक और नई प्रस्तुती में आपका स्वागत है। हमारा आज का विशय है क्रोध। यह एक ऐसा भाव है जो मनुष्य के वास्तविक अस्तित्वव सोचने समझने की शक्ती को नश्ट कर देता है। वर्तमान समय में यह एक गंभीर विशय है जिसे आज हम आपके समक्ष प्रस्तुत करेंगे। गुस्सा या क्रोध अर्थात एक ऐसी भावना जिससे हृदय में रक्त की गती तेज हो जाती है। मन उत्तेजित हो जाता है और व्यक्ति कुछ भी करने को आतुर हो सकता है। ऐसी अवस्था को ही क्रोध कहते हैं। क्रोध वहां होता है जो पश्चाताप पर समाप्थ होता है लेकिन इसका आरंभ मूर्खता से होता है। क्रोध ना दिखाई देने वाली ऐसी चिंता है जो भीतर ही भीतर आपको जला रही है। क्रोध उबलता पानी के समान है क्योंकि क्रोधी व्यक्ति खोलते जल में अपना प्रतिबिंब नहीं देख पाता। क्रोध और क्रोध से उत्पन होने वाली घटना दोनों अलग-अलग क्रम है। इसका स्पष्ट उदाहरन कुकर हो सकता है। क्रोध से उत्पन होने वाली घटना कुकर की सीटी के बराबर है और कुकर के नीचे जलने वाली अगनी क्रोध है। जब क्रोध बढ़ता है तब दबाव उत्पन होता है और सिटी बजने लग जाती है इसी तरह जब क्रोध सीमा के पार हो जाता है तो उस पर नियंत्रन करना आवशक है सभी जानते हैं कि क्रोध ऐसा मानसिक विकार है जो बहुत हानिकारक है मनुचिकित्सक इससे हर संभव तरीके से बचने की सलाह देते हैं जब गुस्से से बचना संभव नहीं होता तो उस स्थिती में हमारा धार्मिक या आध्यात्मिक जीवन के साथ साथ लौकिक जीवन भी सहचता से नहीं चल पाता है क्रोध को जीतने का सबसे प्रभावशाली उपाय आत्मा की अनुभूती ही है क्रोध एक ऐसी भावना है जिसे हम नियंत्रित कर सकते हैं पूरी तरह से नहीं तो कुछ सीमा तक क्रोध का एक प्रसिद्ध उदाहरन रामायन से भी लिया जा सकता है रावन विद्वानों से भी विद्वान था और उसके दस सिर्भी थे फिर भी रावन की सफलता ने उसकी मानवता को और साथ ही उसके सद्गुनों को समाप्त कर दिया जब उसकी बहन शूरपंखा ने अपने गलत कारियों के कारण नाक कटवा कर अपनी कहानी रावन को सुनाई जो स्वभाव से जल्दी क्रोधित हो जाता था तो वह यह साधारन प्रश्न पूछना भोल गया कि तुम राम और लक्षमन से मिलने क्यों गई श्री राम से बात न करके रावन ने उनका पक्ष नहीं सुना परिणाम में केवल सर्वनाश ही हुआ रावन उस समय सबसे ज्यादा तनाव पूर्ण व्यक्ति रहा होगा यह सब इसलिए हुआ क्योंकि वह बहुत जल्दी ही क्रोधित हो जाता था इसलिए विचार करना आवश्यक है कि अपने क क्रोध को कम करने का प्रयास करें और निर्ने कीजिये कि आप क्या बनना चाहते हैं रामया रावन रावन की भूमिका उन सब के लिए नमुना है जो क्रोध को कम करना चाहते हैं गुस्से को रोकना एक लगातार चलने वाली प्रक्रिया है अगर आप 10 मिनट गुस्सा होते ह तो 600 सेकंड की खुशी को खोदेते हैं। हम तब क्रोधित होते हैं जब हमारे पास बहुत सी मुश्किले होती है। परिणाम्त हम तनाव ग्रस्थ हो जाते हैं। जिसके पास कोई मुश्किल नहीं है, वे नश्वर देह के समान लेते हुए है। मुश्किले जीवन का लक्ष है। भगवान से मुश्किलों से दूर रखने की प्रार्थना करने की बजाए हमारी प्रार्थना होनी चाहिए कि है इश्वर। मुझे अधिक मुश्किले दीजिए और उन्हें हल करने के लिए ज्यादा बुद्धिमत्ता और बल भी। आज के लिए केवल इतना ही।